साथियों, आज की इस वीडियो में हम मतदान आरंभ होने के पूर्व पीठासीन अधिकारी द्वारा भरे जाने वाली घोषणा के प्रारूप को देखेंगे। तो पीठासीन अधिकारी को मतदान से पूर्व एक घोषणा करनी होती है, ये उसी घोषणा का प्रारूप है। तो इस प्रारूप में सबसे ऊपर लिखा है अनुलग्नक 5, पीठासीन अधिकारी द्वारा घोषणा भाग 1। तो इसके दो भाग हैं। सबसे पहले हम भाग 1 को समझते हैं। इस प्रारूप में सबसे पहले आपको अपनी विधानसभा का नाम लिखना है। जैसे यहाँ पर हमने लिखा है 20 धामपुर। उसके बाद आप संसदीय को काट देंगे क्योंकि यह विधानसभा का निर्वाचन है। मतदान केंद्र की क्रम संख्या और नाम, तो आपको अपने मतदान केंद्र की क्रम संख्या और नाम यहाँ पर लिखना है। जैसे हमने लिखा है 100 PSXYZ। उसके बाद आपको मतदान की तारीख डालनी है और ये जो भी पॉइंट्स हैं इनको आप ध्यान से पढ़ लें। यहाँ पर पीठासीन अधिकारी को अपने हस्ताक्षर करने हैं और मतदान अभिकर्ताओं के हस्ताक्षर आपको यहाँ पर कराने हैं और संबंधित प्रत्याशियों के नाम आपको यहाँ पर लिखने हैं। जैसे हमने लिखा है XYZ, तो ये प्रत्याशी का नाम है और इस प्रत्याशी का जो भी अभिकर्ता होगा उसका हस्ताक्षर आपको यहाँ पर कराना है। अगर किसी प्रत्याशी का अभिकर्ता हस्ताक्षर करने को मना कर देता है तो संबंधित का नाम आप यहाँ पर लिखेंगे और प्रत्याशी का नाम आप यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद नीचे आपको डेट डालनी है और पीठासीन अधिकारी अपने हस्ताक्षर करेंगे। अब हम इसका सेकंड भाग देखते हैं। अगर EVM machine बदली गई तब ये सेकंड भाग भरा जाएगा, तो इस बात का आप ध्यान रखें। सेकंड भाग में आपको विधानसभा का नाम लिखना है और मतदान केंद्र की क्रम संख्या और नाम और मतदान की तारीख। नीचे पीठासीन अधिकारी अपने हस्ताक्षर करेंगे और मतदान अभिकर्ताओं का हस्ताक्षर यहाँ पर कराएंगे और संबंधित प्रत्याशियों के नाम आप यहाँ पर लिखेंगे, जैसे हमने लिखा है XYZ। Same वही प्रोसेस है। अगर किसी प्रत्याशी का अभिकर्ता हस्ताक्षर करने को मना कर देता है तो उसका नाम आप नीचे लिखेंगे और प्रत्याशी का नाम आप यहाँ पर लिखेंगे। उसके बाद नीचे आपको तारीख डालनी है और पीठासीन अधिकारी अपने हस्ताक्षर करेंगे। तो ये मतदान प्रारंभ होने के पूर्व की घोषणा है, इसे आप बिल्कुल ध्यान से भरें। अगर आपको कोई और भी जानकारी चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। धन्यवाद।